ये बताओ शिक्षा दिकारी की building है इसका हाल देखे लो स्कूल का तो क्या हाल होगा ब्रश्टाचार चाहिए उनके पास चले जाना नोतंकी चाहिए, गाली के लोत चाहिए धरम के नाम पे, जाती के नाम पे, मार पीट चाहिए उनके पास चले जाना यहां बिना पैसे के सरकारी नौकरी मिलती है? बिना सिफारिश के मिलती है? तो जब वोट ही मांगने नहीं आए तो उनको वोट क्यों दोगे? जैसे जाड़ों से घर की सफाई करते हो अब जाड़ों से 36 गड़ की भी गंदी राजनीती की सफाई करनी है दोस्तो हमारी छोटी सी पाटी है और दस साल हुएं बने हुएं बहुत बड़ी पाटी है आप के दिल में बहुत बड़ी है दो राज्यों में दस साल में नहीं जब पार्टिया बनती हैं दस-दस साल 15-15 साल लग जाते हैं एक MLA बनाने में लेकिन उपर वाले की कुछ कृपा थी उपर वाले का आशिरवात था कि हमारी पार्टी दस साल पुरानी पार्टी दो राज्यों के अंदर सरकार बन गई आम आदमी पार्टी की दिल्ली में पंजाब में गुजरात में पाच हम में ले आगए गोवा में दो हम में ले आगए और तेजी से बढ़ती जा रही है तेजी से क्यूं ऐसा नहीं कि केजरिवाल से प्यार है ऐसा नहीं कि भगवंतमान से प्यार है ऐसा नहीं कि आम आदमी पार्टी से प्यार है हमारा काम हर पूरे देश के कोने-कोने में पहुंच रहा है अकेली पार्टी है जो आपके बच्चों को आज मैं यह कहने आया हूं कि मैं आप से वोट मांगने नहीं आया एक मौका मांगने के लिए आया हूं मैं आपके बच्चों को अच्छी शिक्षा दूँगा अच्छे स्कूल बनवा दूँगा आपके बच्चों के लिए ये जितने मा बेहने खड़ी है वैसे तो बाप को भी अपने बच्चों के चिंता होती है लेकिन मा को जादा चिनता होती है एकि नहीं है मैं आपको कहना चाहता हम कोई पार्टी आके ये बोल नी सकती 75 साल हो गए ये देश को अजाध हुए एक पार्टी ने 75 साल में चुनाओ में आके ये कहा हो कि मैं आपके बच्चों के लिए अच्छे स्कूल बना दूँगा पता दे ना किसी पार्टी ने आज तक आके ये निका अगर अच्छे स्कूल बन गए होते अगर हमारे बच्चों को अच्छी शिक्षा मिल गई होती आज हमारा देश गरीब नहीं होता हमारे देश मे कोई परिवार गरीब नहीं होता मैंने देखा ये दिल्ली में दिल्ली में सरकारी स्कुलों की हालत बहुत खराब होती थी जरजर पड़े है जैसे यहां 36 गड़ में हैं बुरा हाल था कभी कॉंग्रेस, कभी BJP, कभी कॉंग्रेस, कभी BJP एक दिन जनता खड़ी हो गई और जनता ने दोनों पाटियों को खड़ के फेक दिया और आम आदमी पाटि को बोड़ दे दिया ये कुद्रत ही कराती है कुद्रत ने अपनी जाड़ू चलाई उपर वाले ने अपनी जाड़ू चलाई जनता खड़ी हो गई इमानदार पार्टी आम आदमी पार्टी की सरकार आ गई पान साल में बाई साथ सारे स्कूल जितने सरकारी स्कूल थे जितने सरकारी स्कूल थे सारे इतने शांदार बना दिये अब हमारे गरीबों के किसानों के मजदूरों के बच्चे बड़े-बड़े डक्टर बन रहे हैं, इंजीनियर बन रहे हैं, वकील बन रहे हैं जब अच्छे स्कूल बनेंगे तब ही तो तरक्की होगी जब ये बताओ शिक्षा दिकारी की बिल्डिंग है इसका हाल देख लो स्कूल का तो क्या हाल होगा स्कूल का तो क्या हलो दिल्ली में इतने शांदार सरकारी स्कूलों में दिल्ली में स्विमिंग पूल है अंदर जितने बढ़िया हमने सरकारी स्कूल बना दिये उतने प्राइवेट स्कूल भी नहीं है दिल्ली के अंदर अब लोग अपने बच्चों के बड़े बड़े प्र एक बार इए एक बार इये उसी जंजट में नौटंकी चाहिए गाली के लोट्स चाहिए धरम के नाम पे झाती के नाम पर मार पीट चाहिए उनके पास चले जाना ममें को स्कूल बनाने आते हैं इस उनके बच्चों принципе में बिनकों नौकरी देनी आती है अभी भगवनतमान साब ने थोड़े दिन पहले 35,000 बच्चों को सरकारी नौकरी दी है पंजाब में 35,000 बच्चों को इन्होंने अपने हाग से हाग से नुक्ती पत्र बाटे हैं बच्चों को इतने खुश हैं लोग इतने खुश हैं गाओं गाओं के अंदर नौकरियां बट रही हैं वहाँ पे पंजाब में और एक पैसा नहीं देना पड़ता यहां बिना पैसे के सरकारी नौकरी मिलती है बिना सिफारिश के मिलती है, वहां कोई सिफारिश नहीं, कोई पैसा नहीं चलता, आपके बच्चों के भविश्य की बात करने के लिए आयो, तो ऐसा नहीं है कि जनता ऐसे ही वोट दे रही है, तीन बार जनता ने दिली में हमें जबरदस्त बहुमत दिया, क्यों? क्योंकि जनता खुश है हमसे, हमारे काम से खुश है, उसके बाद पंजाब में जनता ने इनको जिताया, मान साब को मुख्य मंत्री बना दिया, और पूरे देश के अंदर बात फैल रही है, कि यार एक ही पार्टी है पूरे देश में जो हमारा तकदीर बदल सकती है, तो आप से मै कहने के लिए आया हूँ, हम दस साल हो गए देश में दो रहज्यों में पार्टियां चला रहे हैं, लेकिन पैसे नहीं है हमारे पास, हम ऐसे नुकड नुकड पे जाते हैं, कभी देखा दो मुख्य मंत्री आप से वोट मांगने आया हूँ, आपका मुख्य मंत्री कभी वो चन्ता आया, कि निया है तो जब वोट ही मांगने नहीं आए तो उनको वोट क्यूंदो गे, वो टुलसी को तो मांगने के लिए आया है, तो आपको अपने भविश्य की चिंता है, अपने परिवार के भविश्य की हमने दिल्ली के अंदर, पंजाब के अंदर इतने मोहला क देखो आपका भी इलाज फ्री कर दूंगा अगर आप एक मौका दो तो मस्तूरी विदानसवा से हमारे प्यारे भाई धर्म बार्गफ जी को जब अर्दस्त वोट से नंबर एक बटन दबाना जब अर्दस्त वोट दे के जिताना जाड़ू का बटन दबाके जैसे जाड़ू से घर की सफाई करते हो अब जाड़ू से 36 गड़ की भी गंदी राजनीती की सफाई करने है